video में जो ये आप दोस्तों ceiling fan देख पा रहे हो, इसके अंदर दोस्तों क्या शिकायत है कि इसके अंदर सब कुछ ठीक है, फिर भी यह स्लो चल रहा है। कस्टमर का बताना है कि ये ऑटोमेटिकली ही स्लो घूमने लगा, पहले इसकी स्पीड ओके थी, इसके बाद उसने इसका जो कैपेसिटर है वो भी चेंज कर दिया, नया कैपेसिटर लगाया है, फिर भी वही स्लो घूमने की प्रॉब्लम इसमें बनी हुई है। सबसे पहले दोस्तों हम टेस्ट करेंगे कि ये फ़ैन स्लो चल रहा है, उसके बाद में दोस्तों इसका सॉल्यूशन करेंगे और साथ में दोस्तों आपको ऐसे बहुत सारे कारण बताऊंगा कि फ़ैन सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी हमारा फ़ैन स्लो चलता है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हो जो इसका स्पीड है वो ऑलमोस्ट 50% है और दोस्तों फिलहाल तो अभी ये बिल्कुल फ्री घूम रहा है, थोड़ा लोड और बढ़ जाने पर ये और स्लो हो जाएगा। अगर इसके दोस्तों इसमें ब्लेड्स जोड़ दिए जाएं तो स्पीड और थोड़ा स्लो हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम सबसे पहले फ़ैन को टेस्ट कर लेते हैं एक बारी। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो कि जो हमारा वोल्टेज है वो भी तकरीबन 200 प्लस है, यानी कि वोल्टेज भी फुल मिल रहा है और जो कैपेसिटर है वो भी बिल्कुल ओके है। आप बल्ब की ब्राइटनेस से पता लगा सकते हैं। और इसके बाद में अगर दोस्तों इसके सर्किट्स को चेक किया जाए तो आप देख सकते हो ये भी मैग्नेट जनरेट कर रहा है, ये भी कर रहा है। देखो अब दोस्तों क्या रीज़न है कि ये फ़ैन स्लो चल रहा है उसे हम जानेंगे। दोस्तों पहला तो क्या आता है, अगर दोस्तों आप Common Wire गलत बना देते हैं तो भी फ़ैन स्लो चल जाता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर तो Common Wire ब्लैक है, तो अगर हम ब्लैक की जगह रेड को बना दें तो इसमें से एक सर्किट पर आपका फ़ैन सीधा तो चलेगा लेकिन वो बहुत स्लो चलता है। तो मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें कि हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि Common Wire कैसे पता लगाएं। तो दोस्तों फिलहाल इसमें Common Wire तो ओके है। कस्टमर का बोलना था कि ये फ़ैन ऑटोमेटिकली ही फास्ट स्पीड से स्लो हो गया, फिर कंटिन्यूसली स्लो ही चल रहा है। अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस फ़ैन को खोल लेते हैं एक बारी, इसके वायर्स को पाइप से निकाल लेते हैं, कैपेसिटर कैप को खोल लेंगे और इन तीनों पेचों को आपको खोल लेना है। कैपेसिटर कैप को निकाल लेने के बाद में आपको अपने फ़ैन के बॉडी में दिए गए तीनों बोल्ट्स को खोल लेना है ताकि दोस्तों आप फ़ैन को अंदर से खोल पाएँ, इसकी मोटर को बाहर निकाल पाएँ। यहाँ पर बोल्ट्स हमने खोलकर अलग कर लिए हैं। फ़ैन के ऊपर वाले पैनल को हटा देते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमारा फ़ैन हो जाता है और जो इसकी वाइंडिंग है वो भी बिल्कुल ओके है। यहाँ पर दोस्तों एक जो स्लो चलने का दूसरा रीज़न होता है वो हम जानेंगे। जो ये आप देख पा रहे हो ये हमारा इसका रोटर होता है। ऑलमोस्ट जो हमारा फराटा फ़ैन होता है, कूलर मोटर होता है, उसमें जो रोटर होता है वो आउटर डायर का होता है और इसमें इनर डायर का होता है, यानी कि ये हमारा रोटर है। अब दोस्तों जो ये रोटर यहाँ से और यहाँ तक कि आप रोटर की कोर देख पा रहे हो, ये आपके बिल्कुल स्टेटर से बराबर में रहनी चाहिए। देखिए जी बिल्कुल इस तरह से।
अगर दोस्तों आपका मोटर थोड़ा पीछे रह जाता है और जो आपका ये रोटर का कोर है ये आगे रहता है, या फिर मोटर का कोर ऊपर चला जाता है और रोटर आपका नीचे रह जाता है, तो फ़ैन आपका 100% स्लो चलेगा। क्या होता है दोस्तों, जो हमारा मोटर मैग्नेट जनरेट करता है उसे फुली पावर में फ़ैन को नहीं मिल पाती। अगर दोस्तों रोटर और मोटर का स्टेटर दोनों क्रॉस रहेंगे तो आपका फ़ैन फुल स्पीड नहीं बना पाएगा। तो इस वजह से इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, स्टेटर और आपका रोटर दोनों बराबर होने चाहिए। आ जाते हैं दोस्तों हमारे फ़ैन की मेन मोटर पर। यहाँ पर दोस्तों अभी आपको इन वायर्स को सीरीज लैंप से चेक करना है। अगर आपके फ़ैन के अंदर चार वायर हैं तो दो रेड कलर के होंगे जो आपके रनिंग कॉइल के लिए हैं, और दो होंगे आपके ब्लैक कलर के जो आपके स्टार्टिंग कॉइल के लिए हैं। ये स्टार्टिंग सर्किट हो गया, ये रनिंग सर्किट हो गया। अब दोस्तों दिक्कत कहाँ आती है वो हम जानेंगे, तो हम इन वायर्स को सीरीज लैंप से एक बारी चेक करते हैं। अभी दोस्तों हम क्या करेंगे कि जो हमारा फ़ैन है उसे हम सीरीज लैंप के ज़रिए चेक करेंगे। एक आपका स्लो स्पीड होने का कारण ये भी होता है कि आपके दोनों सर्किट्स में कोई भी एक सर्किट फुल मैग्नेट नहीं बना रहा होता है, या तो आपका स्टार्टिंग का भी हो सकता है या फिर रनिंग का भी हो सकता है। और इसकी पहचान किस तरह से करनी है, जब आप सीरीज लैंप से चेक करोगे ना तो एक सर्किट के अंदर आपका बल्ब हमेशा ज़्यादा जलेगा। देखिए चेक करते हैं, इसके अंदर तो बिल्कुल डिम है, यानी कि नॉर्मली है, यानी कि ये सर्किट ठीक है। और इसके अंदर दोस्तों हम चेक करेंगे ना तो आप देख सकते हो बल्ब बहुत तेज़ जल रहा है। देखिए इसके अंदर तो बिल्कुल नॉर्मल है और इसके अंदर बहुत तेज़ जल रहा है। अब इसका एक और भी तरीका होता है चेक करने का। आप क्या करें, अपने एक वायर लगाएं Common Wire पर और एक लगाएं किसी भी एक सर्किट के साथ में। अगर चार वायर हैं तो एक वायर लगाएं लाल पर और दूसरी वायर भी लाल पर लगाएं, यानी कि रनिंग सर्किट पर, जैसे कि हमने इन दोनों में लगाया। लगा देने के बाद में दोस्तों क्या करें, देखो या तो आप स्क्रू ड्राइवर इस्तेमाल कर लीजिए या फिर कोई लोहे के पत्ती ले लीजिए और इस तरह से स्टेटर के चारों तरफ चेक कीजिए कि आपका मैग्नेट प्रॉपरली बन पा रहा है या नहीं बन पा रहा है। तो देखो ये मैग्नेट के ज़रिए हमारे स्क्रू ड्राइवर को इस तरह से मैग्नेट खींच लेता है, यहाँ पर भी आ रहा है। इसी तरह से आपको चारों तरफ चेक कर लेना है। दोस्तों क्या है कि ये वाला सर्किट है जिसमें हमने वायर लगाई है, ये परफेक्टली फुली वर्क कर रहा है। अब हम क्या करते हैं, हम एक वायर कॉमन पर लगाते हैं और अब दूसरे वाले सर्किट को चेक करते हैं, इस वाले को, ठीक है, ये वाली वायर है ना, ये वाली, इसे चेक करते हैं। अगर आपके फ़ैन में चार वायर हैं तो अब आपके पास दो ब्लैक वायर बची होंगी स्टार्टिंग सर्किट की, वो चेक करनी है। तो इस फ़ैन में अभी इसमें हम चेक करेंगे तो क्या करते हैं, जो स्क्रू ड्राइवर है उसकी सहायता से देख लेते हैं। तो देखो इसमें कोई भी मैग्नेट नहीं बन रहा है। देखो थोड़ा मैग्नेट यहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे, यहाँ पर भी आ रहा है, यहाँ पर भी आ रहा है।
पर भी नहीं आ रहा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो हमारा मैग्नेट है, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, बल्ब को थोड़ा दूर रख देता हूँ ताकि आपको दिखने में आसानी हो, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, यहाँ पर भी मैग्नेट है, इधर से देखो यहाँ पर मैग्नेट है और ये मैग्नेट हमारा यहाँ तक आ रहा है, देखो यहाँ तक आ रहा है। और यहाँ पर इस एरिया में किसी में भी मैग्नेट नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि इस वाले सर्किट के अंदर प्रॉब्लम है, है ना, इस वाले के अंदर। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं कि ये रनिंग का सर्किट है या फिर स्टार्टिंग का। इसके लिए हम क्या करते हैं, इस वायर को थोड़ा खींचते हैं और ये देखते हैं कि ये स्टार्टिंग में ज्वाइंट है या फिर रनिंग में ज्वाइंट है। ये वायर हमारी यहाँ पर धागे से बंधी हुई थी, तो वो धागा मैंने खोल दिया क्योंकि मैं इन्हें देख नहीं पा रहा था वायर्स को। तो यहाँ पर जो ये वाला वायर है ना, ये वाला, इसमें इस सर्किट में प्रॉब्लम थी कि बल्ब ज़्यादा जल रहा था, तो ये वाला वायर हमारा स्टार्टिंग सर्किट से जुड़ा हुआ है। तो प्रॉब्लम कहाँ है, स्टार्टिंग सर्किट के अंदर। तो हमें क्या करना है, अब ये रनिंग सर्किट के अंदर भी आ सकती थी, तो इसका सॉल्यूशन बता देता हूँ दोस्तों आपको। अभी आप क्या कीजिए, जो आपकी स्टार्टिंग सर्किट है, देखो ये वाला स्टार्टिंग सर्किट, इसके अंदर से दो वायरें निकलती हैं, एक तो ये वाली हो गई हमारी और एक हमारी ये वाली हो जाती है। तो यहाँ पर ये हमारी शुरुआती कॉइल है, ये वाली, जिससे कि हमारी वाइंडिंग स्टार्ट होती है और इस वाले पर एंड हो जाती है। यानी कि जिन दो कॉइल्स के बीच से आपका वायर निकलता है, एक इससे निकला और एक इससे निकला, इन दोनों के बीच में आपको यहाँ पर पेपर लगाना है पीवीसी सीट का। देखो यहाँ पर तो ऑलरेडी लगाया हुआ है और यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो इसकी वजह से मैग्नेट आपके फुल फैन में नहीं बन पा रहा है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर पीवीसी सीट लगा देते हैं। फिर से समझ लीजिए, जो आपकी स्टार्टिंग कॉइल है उसके अंदर से दो वायरें निकलती हैं। जो आपकी दो वायरें जिन जिन कॉइल से निकलती हैं, एक निकली इस वाली कॉइल से, एक निकली इस वाली कॉइल से, इन दोनों के बीच में आपको पेपर सीट लगा देना है। देखिए इस तरह का पीवीसी सीट का टुकड़ा लें, इसे ऊपर और नीचे दोनों तरफ से फोल्ड कर लें। यहाँ पर दोस्तों पीवीसी सीट इस्तेमाल लेंगे वही बेहतर है, क्योंकि ग्रीन पेपर सीट आप लगाओगे ना तो वो इतना हार्ड तो होता है नहीं, इस वजह से स्लॉट में जा नहीं पाएगा, यानी कि कॉइल्स के बीच में लग नहीं पाएगा। अब थोड़ा ये अगर जाते टाइम मुड़ जाता है तो आप क्या करें कि 10 नंबर पीवीसी सीट का भी इस्तेमाल कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। देखो तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, तो आप देखो इस साइड से भी लगा सकते हो और चाहे तो आप नीचे की तरफ से बैक साइड से भी लगा सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, मैं बैक साइड से लगाता हूँ, आप ऊपर की साइड से भी लगा सकते हो, जिस तरह से आपको कंफर्टेबल रहे। देखो ये हमारी पहली वाली कॉइल, ये हमारी आखिरी वाली कॉइल, दोनों में स्लीव पाइप आए हुए हैं ना, तो यहाँ पर हम बीच में इस पेपर सीट को इस तरह से लगा देते हैं। तो दोस्तों ये हो गया आपका सॉल्यूशन। अभी गारंटेड क्या है कि जो ये सर्किट है आपका 100% मैग्नेट सही से बनाएगा। अभी दोस्तों आप ऐसा ना करें कि सभी के बीच में पेपर लगाएं। अगर सभी के बीच में पेपर लगाओगे तो क्या दिक्कत आती है, क्योंकि सॉल्यूशन तो हमारा इससे ही हो गया, तो सभी में ज़रूरत नहीं है। अगर फिर भी लगाते हो तो क्या होता है, जैसे कि आप कंटिन्यूसली वाइंडिंग करते हो, एक वायर जाता है इस कॉइल से इसमें, इसमें से इसमें, तो जो वायर है वो पेपर लगाने से टूट जाता है और इन कॉइल्स में से किसी कॉइल्स में से भी इन दोनों में से आपस में वायर नहीं जाता, तो इसमें तो टूटने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर इन सभी में लगाओगे तो वो वायर टूट जाएगा। तो इस तरह से हमने स्टार्टिंग का सॉल्यूशन किया। अगर समस्या रहती है तो इसी तरह से आप रनिंग कॉइल का भी सॉल्यूशन कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको शिकायत आ जाती है रनिंग कॉइल के अंदर, तो देखो ये तो आपकी पहली वाली कॉइल है रनिंग की और ये आखिरी वाली है। इन दोनों के बीच में आपको इस तरह से पेपर लगा देना है, ये वाला। कई दफ़े ये पेपर लगा हो तब भी जल जाता है और कई लोग लगाते नहीं हैं तो उसमें बाद में शिकायत आ जाती है। तो इस तरह से 100% गारंटेड सॉल्यूशन हो जाएगा। अभी मेरे सामने एक समस्या और आई दोस्तों, बहुत ओल्ड फैन था, मतलब कि मैं आपको बताऊं कि तकरीबन 20 साल पुराना होगा, उसमें ये समस्या आ गई और उसमें कंपनी ने ये वाला पेपर लगाया ही नहीं था, चल रहा था इतने टाइम से, लेकिन अभी शिकायत आई कि उसका जो स्टार्टिंग सर्किट था वो क्रॉस हो गया, उसमें पेपर नहीं लगा था और उसके अंदर वायरलेस इतना ज़्यादा डाला गया था कि मैं उसमें पेपर लगा भी नहीं पा रहा था। अगर ऐसी समस्या आपके सामने आ भी जाती है तो आप क्या करें, स्टार्टिंग है तो स्टार्टिंग के अंदर और रनिंग है तो रनिंग के अंदर, या तो ये वाला कॉइल, शुरुआती वाला कॉइल है आपका, इसे काट दें और निकाल दें, ठीक है। तो एक बार आपका इस कॉइल से निकल जाएगा, एक इससे निकल जाएगा, आपका फ़ैन चलेगा और सॉल्यूशन भी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से करना है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर हम बेबस होते हैं, हमारे पास कोई और तरीका है नहीं। तो सबसे पहले तो हम इन वायर्स को एक बार सीरीज लैम्प से चेक कर लेते हैं। यह हमारा कॉमन हो गया, ये हमारा रनिंग सर्किट है जिसमें हमने वायर नीचे की तरफ फोल्ड किए हुए हैं, ये स्टार्टिंग है। तो सबसे पहले स्टार्टिंग सर्किट को चेक करते हैं कि बल्ब के ज़रिए कि बल्ब है जो कि अभी फुल ब्राइटनेस के साथ जलता है या फिर डिम ब्राइटनेस के साथ में जलता है, ठीक है। तो दोस्तों फिलहाल आप देख सकते हो कि जो बल्ब की ब्राइटनेस है वो कितनी है, ठीक है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो। अभी हमें क्या करते हैं कि स्क्रू ड्राइवर से इसका मैग्नेट चेक करते हैं चारों तरफ। पहले तो क्या था कि यहाँ से और यहाँ तक बन पा रहा था, अभी चारों तरफ देखते हैं कि बनता है नहीं बनता है। देखो इस साइड भी आ रहा है, यहाँ पर भी है। तो यहाँ पर दोस्तों फ़िलहाल क्या है कि ये सर्किट ओके वर्किंग कर रहा है, कोई दिक्कत है नहीं, चारों तरफ मैग्नेट आ रहा है। तो अभी जो हमारा रनिंग था वो तो ओके ही है, उसमें तो कोई शिकायत हमारे साथ है ही नहीं। देखो इसमें तो बल्ब ऑलरेडी डिम जल रहा था और मैग्नेट भी प्रॉपरली चारों तरफ बन रही है। देखो ये स्टार्टिंग सर्किट हो गया हमारा ये वाला। इसमें क्या था कि जो मैग्नेट थी इस साइड ही बन रही थी, इस साइड तो थी ही नहीं। तो देखो फ़िलहाल यहाँ भी बन रही है। तो हम दोस्तों क्या करते हैं, इसे फ़िलहाल इसके बॉडी में फिट कर देते हैं। सॉल्यूशन हो गया हमारा, और आपको मैं एक बारी कंप्लीटली इसे चला कर दिखाऊंगा। तो बॉडी में फिट करते हैं। पैनल लगाने के बाद में नीचे की तरफ आ जाइए। यहाँ पर दोस्तों अभी आपको अपना जो रिंग रोटर होता है जो कि आईडी पे काम करता है इनर डायर पर, उसे लगाना होता है। देखो इसे आप इस तरह से लगा दीजिए।
अब आप यहाँ पर देखिए, आपका जो रोटर है वो आपके स्टेटर से बराबर में है या नहीं है, तो यहाँ पर फ़िलहाल प्रॉपरली बराबर में है। अगर थोड़ा बहुत कम ज़्यादा रह जाता है तो आप इसको चेंज कर लीजिए, इसे उलट कर लगा दीजिए इस वाले रिंग को, तो ये बराबर आ जाएगा। इसके बाद अपना स्प्रिंग लगाइए और जो नीचे का जो पैनल है इसे लगाकर कंप्लीट कर दीजिए। मोटर को दोस्तों उसके बॉडी के फिट करने के बाद में, उसके पैनल लगा लेने के बाद में आपको जो आपके तीन बोल्ट्स होते हैं ना, ये आपको लगाकर कंप्लीट कर लेने हैं। हो गया। अभी अपना कैपेसिटर कैप लगा दीजिए और उसमें कैपेसिटर लगा दीजिए। अभी दोस्तों इसको टेस्ट करेंगे। अगर दोस्तों यही प्रॉब्लम आती है सेम कंडीशन, तो उसमें क्या होता है, जब आप Common Wire के साथ में चलाते हो तो जिस सर्किट के अंदर प्रॉब्लम है उसके अंदर जब फ़ैन स्टार्टअप लेता है ना, बहुत स्लो लेता है, और जबकि जो ठीक हमारा सर्किट होता है उसके अंदर थोड़ा अच्छे से ले लेता है। तो यहाँ पर दोस्तों इस वाले सर्किट के अंदर तो ओके है और इस वाले सर्किट के अंदर भी ओके है। एक बार इसे फुली चला कर देखते हैं। दोस्तों फ़िलहाल हमारा फ़ैन टेस्टिंग के लिए रेडी है। इसे हम एक बार ही चला कर देखते हैं और देखते हैं कि इसका स्पीड किस तरह का रहता है, पहले से इंक्रीज़ होता है या नहीं होता है। तो दोस्तों फ़िलहाल आप देख सकते हो कि पहले के बजाय 70% फ़ैन की स्पीड बढ़ गई है और दोस्तों फ़िलहाल परफेक्टली वर्क भी कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आपके फ़ैन में अगर इस तरह की शिकायत होती है तो आप रिपेयर कर सकते हो आसानी से। हमें कमेंट कर कर बताएं ये वीडियो आपको कैसा लगा। अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में बांटने के लिए इस, इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिले आपको सबसे पहले। धन्यवाद।